नमस्कार दोस्तों, cgpakwan में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही यूज़फुल किचन टिप जो हमारे घर में किचन में बहुत ही काम आने वाली है और हमारे काम को भी आसान बनाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरा पहला किचन टिप्स है फ्रेंड्स, मटर छीलने को लेकर है। अक्सर हम मटर छीलने के लिए हमें किसी किसी की मदद लेनी पड़ती है क्योंकि मटर हमें छीलना होता है और हमें मटर छीलने में काफ़ी समय लग जाता है। तो इसके लिए यहाँ पर मेरे पास है पहला टिप्स। यहाँ पर हमने लिया है चॉपर। तो चॉपर में इस तरीके से थोड़ा सा मटर इसमें डाल दिए हैं। इसके बाद ढक्कन लगा देते हैं और चलिए इसे मैं चला कर दिखाती हूँ। तो चलिए इसे इसके रस्सी को खींचते हैं इस तरीके से। देखिए पूरा जाम जैसे हो रहा है, अटक रहा है, मतलब ये चल नहीं रहा है। तो इससे मटर छीलना नहीं हो पाएगा फ्रेंड्स, क्योंकि ये इसमें चल ही नहीं रहा है। तो यहाँ मटर कहाँ से छिलाएगा। तो चलिए फिर मटर छीलने का दूसरा टिप्स देखते हैं। तो दूसरे टिप्स में काफ़ी लोगों ने मिक्सी में भी मटर छील के दिखाया है। तो चलिए फिर मैं आज मैं दिखाती हूँ मटर छील के इसमें। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक ही बार चलाया है, एकदम ज़्यादा चलाया भी नहीं है। देखिए छिलके भी पिस गए हैं, इसके दाने भी पिस गए हैं। तो इसमें भी मटर छीलना इम्पॉसिबल है। तो चलिए फिर मटर छीलने का और दूसरा तरीका देखते हैं। दूसरे तरीके में यहाँ पर हमने लिया है चौकी और बेलन। तो इसमें मैं इसे हल्का सा इस तरीके से प्रेस करेंगे। देखिए बिल्कुल हल्का सा, एकदम ज़्यादा दबा कर नहीं करेंगे, बिल्कुल हल्का हल्का ही करेंगे। अब इसको डाल देते हैं पानी में। यहाँ पे हमने कटोरे में पानी रखा हुआ है। और इसके बाद देखिए इस तरीके से हाथ से हल्का सा इसे प्रेस करेंगे मटर को, तो देखिए आसानी से इसके छिलके निकल रहे हैं। तो इस तरीके से आप ढेर सारे मटर कम समय में छील सकते हैं फ्रेंड्स। तो दूसरे तरीका है मटर छीलने का। देखिए यहाँ ऊपर वाला हिस्सा है, इसको देखिए बीच से तोड़ेंगे और देखिए बीच में लंबा सा रेशा निकला है। और देखिए एक ही बार में सारे मटर बाहर आ गए। तो इस तरीके से भी छील सकते हैं। और दूसरे टिप्स में यहाँ पर देखिए मटर को इस तरीके से हल्का सा घुमाना है, तो इससे भी आप मटर आसानी से छिल जाती है। देखिए इस तरीके से, देखिए हल्का सा इसे इस तरीके से घुमाना है और देखिए एक ही बार में सारे मटर बाहर आ गए हैं। इस तरीके से आप मटर छील सकते हैं। और दूसरा तरीका यहाँ पर देखिए मटर को बीच से मैंने तोड़ लिया है। तोड़ने के बाद देखिए आसानी से भी मटर इसमें भी छिला रहा है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अगले टिप्स में देखते हैं मटर को हम किस तरीके से छील रहे हैं। तो यहाँ पर हमने ज़मीन में पेपर बिछा दिए हैं, आप चाहे तो पॉलीथीन भी बिछा सकते हैं। और यहाँ पर हमने डाल दिए हैं मटर को इसमें। आधा किलो के करीब ये मटर है और यहाँ पे मिर्ची मिक्स हो गई है तो मिर्ची को मैं अलग निकाल रही हूँ, हरी मिर्ची है। और इसके बाद यहाँ पर देखिए हम बेलन लिए हैं यहाँ पर, कोई भी भारी चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर देखिए मैं इसे बेलन को देखिए बिल्कुल हल्का हल्का इसे प्रेस कर रही हूँ इस तरीके से। देखिए एकदम ज़्यादा दबा के नहीं करना है, देखिए बिल्कुल हल्का हल्का ही इसे प्रेस करना है। सारे मटर को इसी तरीके से कर लेंगे। और वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल में आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके जाना। देखिए हमने सारे मटर को हल्का हल्का प्रेस कर लिए हैं। और यहाँ पर हमने लिया है बड़ा सा बर्तन में पानी और इसमें मटर को डाल देते हैं इस तरीके से सारे मटर को। और इस तरीके से मटर छीलोगे फ्रेंड तो आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा, आप ढेर सारे मटर कम समय में छील पाएँगे। और इसे मटर को छीलने में पाँच मिनट में ही हमने इतने सारे मटर छील लेंगे। तो देखिए दोनों हाथ से इसे अच्छे से रगड़ना है। देखिए इस तरीके से जैसे मैं रगड़ रही हूँ, इसे दाने नीचे आ जाएँगे और छिलके ऊपर, तो छिलके को अलग कर लीजिए। देखिए मैं छिलके किस तरह से अलग कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मटर के दाने छिलके हो गए हैं तैयार। देखिए हमें थोड़ा बहुत छिलका इसमें है, इसको मैं अलग कर रही हूँ। वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना। तो चलिए फ्रेंड्स अगला टिप देखते हैं। अगले टिप से मैं गैस चूल्हे साफ़ करने का है। तो यहाँ पर देखिए गैस चूल्हा काफ़ी चिपचिपा गंदा हो गया है, तो मैं इसे को साफ़ करके दिखाऊंगी। और इसके लिए हम ना ही कोई केमिकल यूज़ करेंगे, ना ही कोई और चीज़ें, घर के ही चीज़ों से इसे साफ़ करके दिखाएंगे, बिल्कुल नए जैसे चमकदार। तो इसके लिए हमने यहाँ पर लिया है गर्म पानी, ये खौलता हुआ पानी है। इसको मैं यहाँ पर जहाँ जहाँ ज़्यादा गंदगी है वहाँ इसमें छिड़क रही हूँ पानी को इस तरीके से। देखिए अगर और इसे और अच्छे से सफाई करना है तो आप इसमें गर्म पानी में डिटर्जेंट पाउडर मिलाकर भी इसे छिड़क सकते हैं, जिससे कि हमें सफाई करने में आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं पानी ही छिड़का है और इसको पाँच दस मिनट के छोड़ देंगे इसे भीगने के लिए, जिससे कि हम जब भी साफ़ करेंगे तो हमें बिना मेहनत किए साफ़ हो जाएगी आसानी से। ज़्यादा ताकत की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर हमने लिया इस बर्तन मांजने वाला साबुन है एक, और स्क्रब भी लिए हैं इसी तरीके से, जो बर्तन साफ़ करते हैं वही वाला है ये। साबुन लगाने के बाद अब इसको अच्छे से चूल्हे को साफ़ कर लेते हैं इस तरीके से। देखिए बिल्कुल ही हल्का हल्का मैं इसे घिस रही हूँ, जिससे ये सारे गंदगी बाहर आ रही है। बिल्कुल भी इसमें ताकत की नहीं लग रही है, बिल्कुल हल्का हल्का ही मैं घिस रही हूँ। तो देखिए पूरा चिकनाहट पूरा बाहर आ गई है। इस तरीके से पूरे चूल्हे को साफ़ कर लेंगे। और साफ़ करने के बाद में यहाँ पर हमने लिया है सूखा कपड़ा, सूती का कपड़ा है ये। इसको साफ़ किए हैं, उसको अच्छे से पोंछ लेंगे। देखिए हमने अच्छे से पोंछ लिए हैं। देखिए आप लोग कितना अच्छे से साफ़ हो गया है। और यहाँ पर हमने लिए फिर से यहाँ पर सूती का गीला कपड़ा लिए हैं, पानी इन कपड़े को गीला करके लिए हैं, गीले कपड़े से पोंछ रहे हैं। और देख पा रहे होंगे आप लोग कितना गंदा था वो, कितने अच्छे से साफ़ हो गई है। और उसे साफ़ करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगा, सिर्फ एक से दो मिनट में ही ये साफ़ हो गई है। देख पा रहे होंगे आप लोग। तो वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो प्लीज़।